Samsung M21 Call Flash Light Setting. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैमसंग के इस डिवाइस पर कॉल फ्लैश लाइट सेटिंग कैसे सेट कर सकते हैं। अगर कोई नोटिफिकेशन आते हैं तब भी आपका फ्लैश लाइट जल जाएगा, ठीक है। तो ये सेटिंग दोस्तों आपको अगर नहीं मिल रहा है तो इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। ये सेटिंग दोस्तों थोड़ा सा अंदर पे आपको मिलेगा, सेटिंग के अंदर पे, तो आप वहीं से सेट कर सकते हैं। तो कहाँ पर जाना है, कौन सा सेटिंग है, किस तरीके से आपको इनेबल करना है, ठीक है, सब कुछ जाने को मिल जाएगा। ये वीडियो आप ज़रूर देखना। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक करें, और अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा। चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले आपको जाना है सेटिंग पर, स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको मिलेगा एक्सेसिबिलिटी, ठीक है, एक्सेसिबिलिटी। एक्सेसिबिलिटी पर जाने के बाद एडवांस सेटिंग। अगर एडवांस सेटिंग आपको बाहर पे मिल जाता है तो बाहर पे आप एडवांस सेटिंग सेलेक्ट करें, फ्लैश नोटिफिकेशन पर जाए, flash the camera light when you receive notification और व्हेन अलार्म साउंड, तो इसको इनेबल कर दीजिए और प्रीव्यू यहाँ पे आप करके देख सकते हैं, ठीक है। फ्लैश लाइट ब्लिंक करना शुरू हो जाएगा। तो कॉल आते वक्त भी दोस्तों आपका जो फ्लैश लाइट है वो यहाँ पे जलेगा, अगर अलार्म बजते हैं तब भी जलेगा, अगर कोई नोटिफिकेशन आते तब भी जलेगा, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप जो है यहाँ पे फ्लैश नोटिफिकेशन सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपको कॉल फ्लैश लाइट सेटिंग करना है तो आपको ये सेटिंग इनेबल करना ही होगा। अगर आपको चाहिए थर्ड पार्टी एप्लीकेशन तो आप दोस्तों प्ले स्टोर में जा सकते हैं। प्ले स्टोर में आपको कई सारे ऑप्शंस मिल जाएगा, जैसे कि कॉल फ्लैश, ओके, यहाँ पे call flash F L A S H, ठीक है। तो कॉल फ्लैश यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो flash alert on call S M S आपको ये सेटिंग यहाँ पे दिख जाएगा। तो 4.6 रेटिंग ऑलमोस्ट दोस्तों यहाँ पे 5 रेटिंग इसको मिलने वाला है। तो आप भी दोस्तों इसको इंस्टॉल करके यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे रेटिंग आप देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया रिव्यूज़ है। इसका डाउनलोड 1 मिलियन पहुँच चुका है, तो आप इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरीके से दोस्तों आप सेट कर पाओगे कॉल फ्लैश लाइट सेटिंग। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। Thanks for watching.